Hello everyone, welcome back to English with Pramod Kumar. My dear friends, आज की क्लास में मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। फ्रेंड्स, यदि आप चैनल पर न्यू हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। फ्रेंड्स, आप लोगों से हम्बल रिक्वेस्ट है कि सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सपोर्ट करें। माय डियर फ्रेंड्स, सेशन कैसा रहता है, सेशन के विषय में अपना फीडबैक अवश्य दें। आप लोग कितना स्कोर करते हैं, अपने स्कोर को भी मेंशन करें। चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। Question number 76, the theme of Sohrab and Rustam has been taken from Shahnama. Important question है, रिस्पॉन्स करिए कि सोहराब एंड रुस्तम की जो थीम है शाहनामा से ली गई है। शाहनामा के लेखक कौन हैं? Firdausi, Alif Laila, Muhammad, Birbal. Response immediately. 76। ध्यान रखना है कि सोहराब एंड रुस्तम कब लिखी गई? 1853 में। इसकी थीम कहाँ से ली गई? शाहनामा से ली गई। ओके, शाहनामा के लेखक कौन हैं? ऑप्शन ए राइट हो जाएगा, फिरदौसी। ओके, शाहनामा के लेखक फिरदौसी हैं। Option A is the right answer. ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है कि सोहराब और रुस्तम की जो थीम है शाहनामा से ली गई है। Option A is the right answer. Next question number 77, Hardy's religious beliefs are the mixture of. Hardy's का रिलीजियस बिलीफ्स किसका मिक्सचर है? Option A agnostic and spiritism, या option B spiritualism and materialism, या option C tantrism and spiritualism, या option D agnosticism and hedonism. किसका मिक्सचर है हार्डीज का रिलीजियस बिलीफ्स? रिस्पॉन्स करिए। ऑप्शन ए राइट होगा, बी राइट होगा, सी राइट होगा या फिर डी राइट होगा। 77, क्वेश्चन नंबर 77 की बात करें, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा, agnostic and spiritism. Option A is the right answer. Next question number 78, Goethe, Wordsworth, Byron are mention by Matthew Arnold in one of his poems. Goethe को, वर्ड्सवर्थ को, बायरन को मैथ्यू अर्नोल्ड ने अपनी एक पोएम में मेंशन किया है। वो कौन सी पोएम है? The scholar gypsy, memorial verses, Raghubai chapel या option D none of these. Important one response करिए कि मैथ्यू अर्नोल्ड ने अपनी किस पोएम में गेटे को, वर्ड्सवर्थ को, बायरन को मेंशन किया है। 78, क्वेश्चन नंबर 78 की बात करें, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा, मेमोरियल वर्सेस। मेमोरियल वर्सेस में मैथ्यू अर्नोल्ड ने गेटे को, वर्ड्सवर्थ को, बायरन को मेंशन किया है। Option B is the right answer. Next question number 79 को रिस्पॉन्स करिए। In which poem does Wordsworth call himself a worshipper of nature? Wordsworth ji ने स्वयं को अपनी किस पोएम में अ वर्शिपर ऑफ नेचर कहा है? ओड ऑन इंटीमेशन, टिंटर्न अवे, माइकल या फिर option D none of these. Important question है, रिस्पॉन्स करिए, राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए होगा, बी होगा, सी होगा या फिर डी होगा। 79 रिस्पॉन्स इमीडिएटली। वो कौन सी पोएम है जिसमें वर्ड्सवर्थ जी स्वयं को, हिमसेल्फ को अ वर्शिपर ऑफ नेचर कहा? 79 की बात करें, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा, टिंटर्न अवे। टिंटर्न अवे पोएम में ही वर्ड्सवर्थ जी स्वयं को वर्शिपर ऑफ नेचर कहते हैं। ये जो पोएम है लिरिकल बैलाड्स में आती है 1798 में। ओके, ये लिरिकल बैलाड्स की ये लास्ट पोएम है, ध्यान रखिएगा। इसी पोएम में वर्ड्सवर्थ जी पैंथिज्म की भी चर्चा करते हैं, God is all, all is God. Okay, 79 की बात करें, option B is the right answer. Next question number 80, 80 को रिस्पॉन्स करिए। Hemingway's novel a farewell to arms is divided into. Hemingway का जो नोवेल है अ फारवेल टू आर्म्स, ये कितनी बुक्स में डिवाइड है? 2 books, 4 books, 5 books, 6 books. Response करिए क्वेश्चन नंबर 80 का राइट आंसर क्या होगा?
इजी वन है। क्वेश्चन नंबर 80 की बात करें, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा, 5 books. A farewell to arms 5 books में डिवाइड है, option C is the right answer. Okay, next question number 81, 81 को रिस्पॉन्स करिए। Which form has been used by Eliot in the Waste Land? T S Eliot ने वेस्टलैंड में कौन सा फॉर्म यूज किया? Blank verse, Spenserian stanza, free verse या फिर none of these. Question number 81 को रिस्पॉन्स करिए। टी एस इलियट ने द वेस्टलैंड में कौन सा फॉर्म यूज किया? Response immediately. Question number 81, response immediately. Question number 81 की बात करें, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा, फ्री वर्स। ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है कि टी एस इलियट जी ने वेस्टलैंड में फ्री वर्स यूज किया है। Option C is the right answer. Okay, next question number 82, inversion of the relationship is. Inversion का रिलेशनशिप क्या कहलाता है? Chiasmus, bathos, anticlimax, climax. 82 को रिस्पॉन्स के राइट आंसर क्या होगा? Inversion of the relationship. Response immediately. Question number 82 की बात करें तो इन्वर्जन का जो रिलेशनशिप है कयासमस कहलाता है। Option A is the right answer. Okay, option A right हो जाएगा। Bathos and anti climax is the same. Okay, bathos का अदर नेम है एंटी क्लाइमेक्स। ओके, ध्यान रखिएगा। 82 का ऑप्शन ए राइट हो जाएगा, chiasmus. Next question number 83, 83 को रिस्पॉन्स करिए। Where may a line either be end, stopped or run on? An essay, a novel, a poem, a short story. 83 की बात करें, where may a line either be end, stopped or run on. Right answer हो जाएगा option C, a poem. Option C is the right answer.
Question number 84, response immediately. It is suffixed to a text, it sums up or extends it is. Response करिए। ये सफिक्स होती है किसी टेक्स्ट में, इट सम्स अप और एक्सटेंड्स, किसकी बात कर रहे हैं? रिस्पॉन्स करिए। प्रोलोग, एपिलॉग, एसे, फिक्शन। आप लोग यहाँ पर फोकस करिए। सफिक्स, सफिक्स, ओके। सफिक्स जो है वर्ड के स्टार्टिंग में आता है कि लास्ट में आता है? रिस्पॉन्स करिए। आप सभी लोग जानते हैं कि सफिक्स जो है लास्ट में आता है वर्ड के, तो ऑप्शन बी राइट हो जाएगा, epilogue. Option B is the right answer. Okay, epilogue is the right answer. Next question number 85, the Puritans shut down all theatres in England in. Puritans ने इंग्लैंड में थिएटर्स को शट डाउन कर दिया, बंद कर दिया। किस वर्ष बंद किया? 1660, 1700 या 1850 या फिर 1642 में। 85 को रिस्पॉन्स करिए। प्यूरिटन्स ने थिएटर्स को इंग्लैंड में बंद कर दिया, किस वर्ष बंद किया? 1660, 1700, 1850 या 1642। इजी वन क्वेश्चन है बट इंपॉर्टेंट है। 85 की बात करें, ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। प्यूरिटन्स ने थिएटर्स को इंग्लैंड में 1642 में शट डाउन कर दिया। Option D is the right answer. फिर जो थिएटर हैं रेस्टोरेशन एज में ओपन किए जाते हैं। ओके, 1660 में रीओपेंड, यहाँ पर क्या हो जाएगा? रीओपेंड। ओके, 85 का ऑप्शन डी राइट होगा, 1642। Question number 86, an image in literary is. Response करिए। An image in literary is, option A a crying picture, या option B a weeping picture, या option C a speaking picture, या option D a dancing picture. Literary में इमेज क्या कहलाता है?
86, crying picture, weeping picture, speaking picture या dancing picture. Question number 86, question number 86 की बात करें, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। किसी भी लिटरेरी में जो इमेज है स्पीकिंग पिक्चर कहलाती है, option C is the right answer. Next question number 87, fill in the blank with the suitable verb. Suitable verb को फिलअप करना है। Honest pupil dash by society, यहाँ पर क्या आएगा, कौन सी वर्ब फिलअप की जाएगी? Respect by society, is respect by society, are respect by society या रिस्पेक्ट्स बाय सोसाइटी। 87 को रिस्पॉन्स करिए, कौन सी वर्ब फिलअप की जाएगी? ध्यान रखना सुटेबल वर्ब को फिलअप करना है। Honest pupil are respected by society. Okay, sentence जो पैसिव वॉइस में है, यहाँ पर ऑप्शन सी राइट हो जाएगा, are respected by society, option C is the right answer. Next question number 88, they arrived soon after, after is, यहाँ पर आफ्टर क्या है? पार्ट ऑफ स्पीच में आफ्टर क्या होगा? एडवर्ब होगा, कंजक्शन होगा, नाउन होगा, प्रेपोजिशन होगा। क्वेश्चन नंबर 88 को रिस्पॉन्स करिए। दे अराइव्ड सून आफ्टर, तो सेंटेंस में जो आफ्टर आया है ये आफ्टर क्या है? एडवर्ब है, कंजक्शन है, नाउन है, प्रेपोजिशन है। Response immediately. क्वेश्चन नंबर 88 की बात करें तो ध्यान रखना यहाँ पर जो आफ्टर है एज अ एडवर्ब आया है, option A is the right answer. Okay, ध्यान रखिएगा, option A is the right answer. Next question number 89, choose the most appropriate preposition to fill the blank space. Blank space को भरने के लिए सूटेबल प्रेपोजिशन को सेलेक्ट करना है, चूज करना है। Your sister is not good dash English, in English, with English, at English या फिर नन ऑफ दीज। रिस्पॉन्स करिए। क्वेश्चन नंबर 89 का राइट आंसर क्या होगा? Your sister is not good dash English.
क्वेश्चन नंबर 89 की बात करें तो गुड एट इंग्लिश होगा, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। Good at English, option C is the right answer. Next question number 90, change the voice, my friend is to help me. इसको पैसिव वॉइस में चेंज करना है। My friend is to help me. Right answer क्या होगा? Option A, option B, option C या फिर option D, none of these. Passive voice में इसको चेंज करिए, राइट आंसर क्या होगा? My friend is to help me. Question number 90 की बात करें, ऑप्शन ए राइट होगा। I am to be helped by my friend. Okay, option A right हो जाएगा। Next question number 91, fill in the blank with suitable verb. Suitable verb को फिलअप करना है। He was much dash by the news. तो यहाँ पर शेक आएगा, शेकन आएगा, शूक आएगा, शेकिंग आएगा। शेक वर्ब की कौन सी फॉर्म फिलअप की जाएगी? Shake, shaken, shook, shaking. 91, question number 91 को रिस्पॉन्स करिए, राइट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 91 की बात करें तो ध्यान रखना, सेंटेंस जो है पैसिव वॉइस में है, तो पैसिव वॉइस में वर्ब की थर्ड फॉर्म लगेगी, वी थ्री। तो यहाँ पर सेकंड हो जाएगा। He was much shaken by the news, option B right हो जाएगा। Okay, next question number 92, change the voice, the police looked into the matter. इसको पैसिव वॉइस में चेंज करिए। The police looked into the matter. Option A right होगा, बी राइट होगा, सी राइट होगा या फिर डी, नन ऑफ दीज। 92 को रिस्पॉन्स करिए। The police looked into the matter. Question number 92, sentence जो है सिंपल पास्ट टेंस में है। ओके, क्योंकि यहाँ पर वर्ब की second form B two use हुई है, तो यहाँ पर जो सब्जेक्ट के स्थान पर लिखा जाएगा द मैटर, द मैटर के अकॉर्डिंग वाज लगेगा। Okay, the matter was looked into the police, या ऑप्शन ए राइट है, या फिर option B the matter was looked into by the police, या फिर option C the matter was looked by the police. Question number 92 की बात करें तो ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। ध्यान रखना है सेंटेंस में जो प्रेपोजिशन आता है प्रेपोजिशन रिमूव नहीं होता है, जहां पर प्रेपोजिशन आएगा वहीं पर वो रहेगा। The matter was looked into by the police. Okay, option B right होगा। Next 93, choose the most appropriate preposition to fill the blank space. The examination will commence dash seven A M dash Friday. यहाँ पर कौन कौन सी प्रेपोजिशन फिलअप की जाएगी? ओके, यहाँ पर, यहाँ पर कौन सी प्रेपोजिशन आएगी, यहाँ पर कौन सी आएगी? इंपॉर्टेंट है, 93 को रिस्पॉन्स करिए। ऑप्शन ए राइट होगा, बी राइट होगा, सी राइट होगा या फिर डी राइट होगा, none of these. The examination will commence at seven A M, पहले तो एट फिलअप किया जाएगा। ओके, ऑन फ्राइडे, और यहाँ पर क्या हो जाएगा? ऑन फ्राइडे, तो ऑप्शन ए राइट होगा। 93 का option A is the right answer. The examination will commence at seven A M on Friday. Got it? Option A is the right answer. 94, what word is used for a person who has tendency to steal? उस पर्सन के लिए कौन सा वर्ड यूज करेंगे जिसकी टेंडेंसी है चोरी करना? रिस्पॉन्स करिए। Insomnia, posthumous, kleptomania, promenade. 94 को रिस्पॉन्स के राइट आंसर क्या होगा? प्रोमिनेड, लिजरली वॉक को प्रोमिनेड कहा जाता है। Okay, posthumous child, a child whose parents are dead, एक ऐसा बच्चा जिसके माता-पिता इस दुनिया में ना हों या मर गए हों, वो पोस्थुमस कहलाएगा। तो फ्रेंड 94 की बात करें तो यहाँ पर यदि कोई पर्सन है जिसकी टेंडेंसी है, जिसकी मानसिकता है चोरी करना, उसको क्लेप्टोमेनिया बोलेंगे। Option C is the right answer, option C right हो जाएगा, क्लेप्टोमेनिया।
94, fill in the blank with appropriate option given blue. He is the friend dash I trust most. यहाँ पर क्या फिलअप किया जाएगा? रिलेटिव प्रोनाउन क्या आएगा? Him, whom, which, who. Response करिए। He is the friend dash I trust most. Question number 95 की बात करें, यहाँ पर होम फिलअप किया जाएगा, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। He is the friend whom I trust most. Okay, whom भी राइट है, यदि ऑप्शन में दैट होता तो दैट भी राइट हो जाता। ओके, 95 का ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। 96, 96 को रिस्पॉन्स करिए। Gift of the gab, gift of the gab की मीनिंग क्या होती है? ये ईडियम है, इसकी मीनिंग क्या होगी? Gift of the gab, talent for writing, talent for crying, talent for speaking, talent for walking. Gift of the gab, response करिए। 96, क्वेश्चन नंबर 96 की बात करें तो gift of the gab, gift of the gab means होता है टैलेंट फॉर स्पीकिंग, बोलने की कला। Option C is the right answer. बोलने की कला को गिफ्ट ऑफ द गैब कहा जाता है। Option C is the right answer. Next 97, palindrome. Palindrome क्या होता है? Option A, words that can be interchanged in a context are said to be synonymous relative to that context. या option B, a word or phrase that reads the same backward as forward. या option C, two words if they are pronounced or spelled the same way but have different meanings. या फिर option D, two words if they are pronounced the same way but differ in meaning or spelling or both. Palindrome को रिस्पॉन्स करिए, कौन सा ऑप्शन राइट होगा पैलिंड्रोम के विषय में? ऑप्शन ए राइट है, बी राइट है, सी राइट है या फिर option D. Response immediately.
क्वेश्चन नंबर 97 की बात करें तो ध्यान रखना है यहाँ पर ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। पैलिंड्रोम एक ऐसा वर्ड होता है जिसको बैकवर्ड से फॉरवर्ड से पढ़ा जा सकता है। एग्जाम्पल के तौर पर आप रडार कह सकते हैं, radar, R A D A R, radar, या फिर आप कह लीजिए मैडम, मैडम हो गया, रडार हो गया। ये सब किसके एग्जाम्पल हैं? पैलिंड्रोम के एग्जाम्पल हैं। Okay, option B is the right answer. एक ऐसा वर्ड होता है पैलिंड्रोम जिसको बैकवर्ड से फॉरवर्ड से पढ़ा जा सकता है। इधर से भी पढ़ेंगे तो मैडम, इधर से भी पढ़ेंगे तो मैडम, इधर से पढ़ेंगे रडार, इधर से भी पढ़ेंगे तो रडार। ओके, 97 का ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट, जैसे हिंदी में आता है जहाज, जहाज भी पैलिंड्रोम का एग्जाम्पल है। जहाज, आप जहाज ले लीजिए, जहाज भी पैलिंड्रोम का एग्जाम्पल है। इधर से पढ़िए जहाज, चाहे आप इधर से पढ़िए जहाज। Okay, are you getting my point? 98 को रिस्पॉन्स करिए। Curtain lecture is, curtain lecture क्या होता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रिस्पॉन्स करिए। Curtain lecture, a lecture given in private room, या option B a private scolding by husband to his wife, या option C private scolding by wife to her husband, husband, या option D a private scolding by father to his son या डॉटर। 98 को रिस्पॉन्स करिए। कर्टन लेक्चर क्या होता है, इंपॉर्टेंट है। 98 की बात करें तो ऑप्शन सी राइट हो जाएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कर्टन लेक्चर वो होता है प्राइवेट स्कोल्डिंग, यानी प्राइवेट स्कोल्डिंग डांट फटकार वाइफ के द्वारा हस्बैंड को। यदि कोई व्यक्ति, मान लीजिए कोई पर्सन है, उसकी शादी हो गई, उसकी वाइफ उसको डांटती है, फटकारती है, तो उसको कर्टन लेक्चर कहा जाएगा। ओके, कोई भी हस्बैंड है जो अपनी पत्नी के द्वारा डांटा जाता है, फटकारा जाता है, तो उसको कर्टन लेक्चर कहते हैं। Okay, option C is the right answer. Got it.
पत्नी के द्वारा पति को डांटना फटकारना कर्टन लेक्चर कहलाता है। 99, which is the correct spelling? Adolescent की राइट स्पेलिंग क्या होगी? Option A, option B, option C या फिर ऑप्शन डी। एडोलसेंट, एडोलसेंट मीन्स होता है किशोरावस्था। एडोलसेंट मीन्स किशोरावस्था। राइट स्पेलिंग क्या हो जाएगी? Option A, option B, option C या फिर ऑप्शन डी। 99, क्वेश्चन नंबर 99 को रिस्पॉन्स करिए। क्वेश्चन नंबर 99 की बात करेंगे, एडोलसेंट, ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। A D O L A S C E N T, adolescent, option D is the right answer. Important spelling है, ध्यान रखिएगा, A D O L A S C E N T. Next, a dead human body is, dead human body को क्या कहा जाता है? Cadaver, soulmate, eunuch, effeminate. Question number 100 को रिस्पॉन्स करिए, राइट आंसर क्या होगा? A dead human body is called cadaver, option A right हो जाएगा। डेड ह्यूमन बॉडी को कडावर कहा जाता है, option A is the right answer. तो फ्रेंड्स, आज की क्लास कैसी रही, आप लोगों ने कितना स्कोर किया, क्लास के विषय में अपना फीडबैक अवश्य दें। आप लोग अपने स्कोर को भी मेंशन करें। यदि आप लोग चैनल पर न्यू हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। आप लोगों से हम्बल रिक्वेस्ट है कि सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सपोर्ट करें। Thank you very much.